नमस्कार कोई ग्यान चैनल में आपका स्वागत है क्या आप भी अपने इंस्टाग्राम पे रील वीडियो बनाना चाहते हैं क्या आप सिखना चाहते हैं क्या आप अपने इंस्टाग्राम पे रील वीडियो कैसे बना सकते हैं तो इस वीडियो को देखते रहे तो चलिए अपने मोबाईल पर अब यहां पर आप देख सकते हैं कि हम अपने मोबाईल पर हैं मोबाईल पर आने के बाद इंस्टाग्राम पर रील वीडियो बनाने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फोन में इंस्टाग्राम को ओपन करना है ओपन करने के बाद आपको नीचे में एक पलस का आइकन मिलेगा तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर नीचे में आपको कई सारा सेक्षन दिखने के लिए मिल जाता है जैसे कि यहाँ पावकर आप इंस्टाग्राम पे पोस्ट करना चाहते हैं तो यहाँ से पोस्ट कर सकते इस्टोरी लगा सकते हैं, तो Instagram पर Reel वीडियो बनाने के लिए आपको क्या करना है कि Reel को Select कर लेना है, उसके बाद यहाँ आपको एक Camera का Option मिलता है, अगर आप Camera का यूच करके वीडियो बनाना चाहते हैं तो आपको Camera पर Click करना है, अगर आप Template का यूच करके वीडियो बना लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर हम camera पे click करते हैं, click करने के बाद यहाँ पापका camera open हो जाएगा, अब यहाँ से अगर आप इसको front camera में change करना चाहते हैं, तो यहाँ से इसको back camera में change करना चाहते हैं, तो यहाँ से आप इसको back camera में change कर सकते हैं, अब यहाँ पर आपको एक music क का option मिलता है अगर आप अपने instagram की real video में कोई भी song या music लगाना चाहते हैं तो आपको इस music पे click करना है और यहाँ पर आपको music देखने के लिए मिल जाएगा तो यहाँ से आप जो भी music को लगाना चाहते हैं यहाँ से लगा सकते हैं और वीडियो बनाने के बाद भी आप real video पे आप song या music को लगा सकते हैं अब यहाँ पर आपको एक filter का option मिलता है अगर आप अपने instagram के video पे real video पे filter लगाना चाहते हैं तो आपको filter पे click करना है उसके बाद आप instagram पे जो भी filter को save की होंगे आपको यहाँ पे दिख जाएगा और यहाँ पर जो भी instagram का filter होगा यहाँ पे दिख जाएगा आप instagram पे जो भी trending filter चल लहा होगा आपको trending में मिल जाएगा और instagram पे जो रील का फिल्टर होगा आपको रील वारे फिल्टर में देखने के लिए मिल जागा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहां से कर सकते हैं उसके बाद अगर आप अपने इंस्टाग्राम के रिल वीडियो पे कोई भी इस्टिकर लगाना चाहते हैं तो आपको यहां पर किलिक करना है और यहां पर आपको बहुत सरा इस्टिकर देखने के लिए मिल जागा तो यहां सब जो भी इस्टिकर को लगा बना चाहते हैं तो आपको यहां पर क्लिक करना है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि 15 सेकेंड, 60 सेकेंड, 90 सेकेंड, 30 सेकेंड दिया गया है तो आपको जितना दिर का वीडियो बनाना है यहां से आपको टाइम को सिलेक्ट कर लेना है और यहां पर आपको वीडियो का स्पी में वीडियो को बनाना चाहते हैं तो आपको फ्रेम पे क्लिक करना है और यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर तरह तरह का फ्रेम दिया गया है यानि ले आउट दिया गया है तो इस तरह से आपको जो भी ले आउट में जो भी फ्रेम में आपको वीडियो को बनाना है इ इतना देर का countdown चाहिए, यहां से आप उसको select कर सकते हैं, तो यहां से आप उस timer को set कर सकते हैं, जैसे कि 15 seconds, 2 seconds, 3 seconds आपको जितना देर का timer रखना है, यहां से आपको countdown को select कर लेना है, उसके बाद आपको set timer पे click करना है, उसके बाद आपको नीचे में भी filter देखने के लिए मिल रखना है तो इस तरह से वीडियो बनना चालू हो जागा तो इस तरह से आप यहां से लोकेशन चेंज करकर करके प्रेस करकर करके आप यहां से तरह तरह का सूट कर सकते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां से तरह से तरह का सूट हो रहा है तो आपको इस तरह से आपको क्या करना है कि यहां से देख सकते हैं कि आप जितना पार्ट में वीडियो को यहां पर रिकॉर्ड किये होंगे यहां पर उतना पार्ट दिख जाएगा अब यहां से अगर किसी भी पार्ट को आपको डिलीट करना है तो उस पार्ट को आपको क्या करना है कि सिलेक्ट क करना है तो यहां पर देख सकते हैं कि इस तरह से आपको सिलेक्ट कर लेना है सिलेक्ट करने के बाद आपको डिसकार्ड पे किलिक करना है और फिर से आपको डिसकार्ड कर देना है तो यहां से वह जो किलिप है यहां से डिलीट हो जाएगा अब यहां से अगर आप इसमें किस करना चाहते हैं उस clip को आपको select करना है select करने के बाद यहाँ आप आप देख सकते हैं कि यहाँ सोग clip आ गया है उसके बाद अगर आपको किसी भी clip को आपको छोटा करना है वह लंबा है तो इस तरह से इसकी मदद से इसकी साहता से इस तरह से उस clip को आप छोटा कर सकते हैं अब आपको वीडियो पे क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप add clips का option दिया गया है same option है यहाँ से भी आप clips को add कर सकते हैं उसके बाद यहाँ आपको एक music का option मिलता है तो आपको यहाँ पर click करना है click करने के बाद यहाँ पर आपको music देखने के लिए मिल जाएगा भाग लगाना है, जहां से भी लगाना है, और आपको डण कर देना है, अगर आपको यहां पे एक text का option मिलता है, अगर आप अपने Instagram के real वीडियो पे कोई भी text डालना चाहते हैं, तो आपको यहां पे click करना है, और यहां पर आप जो भी चीज type करना चाहते हैं, यहां से उस चेंज हो रहा है और आपको done कर देना है इतना करने के बाद अब आपको sticker का option मिलता है तो आपको sticker पर click करना है किलिक करने के बाद अब यहां से आपको जो भी sticker को लगाना है उस sticker को आपको select करना है और यहां से आप जहां पर भी इसको set करना चाहते हैं इस तरह से आपको set कर लेना है और यहां पर आपको एक फिर से filter का option मिलता है और यहां से अगर आप अपने instagram real video का filter change करना चाहते हैं त तो आपको Next पे क्लिक करना है, और यहाँ पर आप जो भी वीडियो का टाइटल देना चाहते हैं, जो भी वीडियो का बारे में लिखना चाहते हैं, यहाँ पर आप लिख सकते हैं, टाइट कर सकते हैं, उसके बाद आपको उपर की ओर स्क्रॉल करना है, अब यहाँ पर आपक का रील वीडियो जिस भी टॉपिक पर है यहां पर आप टॉपिक को आड़ कर सकते हैं तो आपको एड़ टॉपिक पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहां से आप अपने वीडियो का टॉपिक सेलेक्ट कर सकते हैं सेलेक्ट करने के बाद आपको डन कर देना है अब आपको क्या करना है कि share पे क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद यहां सोग जो वीडियो है आपके Instagram पे upload होने लगेगा upload होने के बाद यहां आपको finish up दिखा देगा और यहां से आपको अपने वीडियो पे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इंस्टाग्राम पर रील वीडियो बन गया है अब यहाँ से अगर आप इस वीडियो को सेर करना चाहते हैं तो इस वीडियो को सेर कर सकते हैं तो इस तरह से आप इंस्टाग्राम पर रील वीडियो को बना सकते हैं किरियेट कर सकते हैं धन्यवाद